नमस्कार दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर जस्मी तालवालिया बेरियाट्रिक और एडवांस लेपिस्कोपिक सर्जन इस वीडियो में हम बात करेंगे उन पेशेंट्स के बारे में जो बेरियाट्रिक सरद्री से खबराते हैं और उनके पास वेट लॉस के लिए और कोई मेजर सल्यूशन नहीं है यानि वो पेशेंट जिनका BMI ज्यादा है एस्पेशली BMI 30 प्लस है जो और किसी मेथट से बेट नहीं लूस कर रहे हैं डॉक्टर उन्हें बेरियाट्रिक सरद्री एडवाइस कर रहे हैं लेकिन फिर भी क्योंकि ऑपरेशन का डर उनके अंदर इतना ज पिछले बहुत सालों से डिफ्रेंट बैलून्स रेकमेंडेड हैं जो वेट लॉस में हल्प करते हैं इन बैलून्स में कोई भी ऑपरेशन नहीं किया जाता आपके मुह से ही हम एक बैलून पेट के अंदर डालते हैं बैलून डालने से पहले डिफ्लेटेड रहता है यानि कि अनुद डिफ्रेंट डिफिरेंट डिफ्लेट्स से फिल किया जाते है और आफटर वाइल जब पेशेंट अपना वेट छुष कर लेते हैं इनहें इधर निकाल दिया जाता है या कुछ बिलून्स अपने आप ही पास हो जाते हैं अब आप कहेंगे कि हर एक पेशेंट मे bariatric surgery अच्छी रहती है लेकिन अगर वो नहीं करवाना चाहते हैं इसके लिए वो balloon डाल सकते हैं या फिर आपका weight इतना जादा नहीं है यानि BMI is less than 32.5 या आपका BMI जादा है और आप balloon से डखते हैं इन दोनों conditions में आप balloon डलवा सकते हैं यह एक अच्छी news है बहुत सारे patients के लिए क्योंकि देखा गया है कि बहुत कम patients जो वाके ही bariatric surgery के candidate हैं वो eventually bariatric surgery opt करते हैं क्योंकि उनके मन में operation का एक बहुत बड़ा डर बना रहता है तो अगर आपका BMI reasonable है यानि BMI 30 से लेकर let us say less than 40 है और आप 10 से 15% maximum 20% weight lose करना चाहते हैं तो balloon से इतना weight loss usually संभव होता है अगर आपका BMI इससे भी जादा है और फिर भी आप bariatric surgery नहीं करवाना चाहते हैं फिर भी आप balloon की मदद से कुछ हर्ट तक अपना weight loss कर सकते हैं एक balloon usually 10 to 20% तक का weight loss देता है और कुछ cases में balloon repeat भी की जा सकते हैं अगर आप repeat ना भी करवाएं तब भी अगर आप bariatric या balloon नहीं डलवाते हैं तब आपका weight लगबग उतना ही रहेगा जो existing weight है और balloon से at least 10 to 20% weight loss हो जाएगा अगर आप well committed है, lifestyle अच्छी रखते हैं, diet as recommended लेते हैं, dietation का कहा मानते हैं और साथ-साथ physical activity अच्छी करते हैं तो बहुत सारे patients balloon के साथ भी 20% से जादा भी weight loss कर पाएंगे balloons लगबग दो तरह के हैं, एक तो traditional balloons हैं जो endoscopy के थूँ डाला जाता है यानि की हम endoscope की tip के साथ balloon को attach करेंगे, उसके बाद endoscope की help से balloon को अंदर लेके जाएंगे patient को कुछ minute के लिए भी होश किया जाएगा, balloon stomach के अंदर जाने के बाद हम उसे inflate करेंगे उसके साथ जूड़े हुए catheter के साथ और उसके बाद हम balloon को अंदर छोड़ देंगे ये balloons कई type के हैं, कई companies ने supply करती हैं और ये 6 months से लेकर 1 year तक अंदर रखा जा सकता है इसमें से एक spats balloon है, जो adjustable है, spats 3 के नाम से आता है जिसको हम initially कम fill कर सकते हैं, यानि कि अगर आपको ऐसा लगता है कि जादा बड़ा balloon अंदर होने की वज़े से आपको vomiting जादा हो सकती है तो हम उसे पूरा up to the capacity initially fill नहीं करेंगे कम fill करकर कुछ दिन आपको देंगे ताकि balloon से आप adapt हो जाएं और उसके बाद अगर required हो और further weight loss करने के लिए then we can fill it up to the fullest यानि हम इसे adjust कर सकते हैं depending upon the patient's size of stomach and patient's need अगर किसी point पर patient को लगे कि balloon की capacity जादा हो गई है और उसे tolerant नहीं कर पा रहे हैं इन conditions में rather कि हम पूरा balloon निकाल दें हम इसका कुछ हिस्सा fluid का निकाल सकते हैं और balloon आपके अंदर ही रहेगा इससे जो wastage होनी है यानि balloon एक expensive product है अगर निकाल देते हैं intolerance की वज़े से तो सारे पैसे waste हो सकते हैं और अगर हम उसे adjust कर देते हैं तो आप फिर further carry कर सकते हैं balloon को उसके desired time तक SPATS 3 balloon का यह बहुत बड़ा advantage है over other balloons कि इसे adjust किया जा सकता है इसकी duration के लिए यानि कि जो एक साल तक जब तक balloon आपके अंदर रहेगा हम इसे in between अगर लगे कि ज़्यादा tight है या ज़्यादा loose है तो हम balloon को adjust कर सकते हैं इसके लावा आज कल एक नया device है यह एक capsule की तरह है आप OPD में बैठ कर इसे पानी के साथ swallow कर सकते हैं और उसके बाद हम X-ray में चेक करके कि क्या यह वाके ही आपके पेट के अंदर यानि स्टमक के अंदर चला गया है उसके साथ ही हम इसे fill कर देते हैं फ्लूइट से और जो catheter है उसको हलका pull करने से वो balloon से detach हो जाता है और balloon आपके अंदर रह जाता है यह लगबग 5 महिने तक आपके पेट में रहेगा इसका material बहुत थिन होने की वज़े से यह बड़ा अच्छा tolerant होता है और आपको weight loss करने में help करता है इसकी दूसरी बड़े खुबी यह है कि 5 महिने के बाद यानि लगबग जब 5 मन्स पूरे हो जाएंगे यह अपने आप ही इसका valve खुलने के बाद यह stools में pass हो जाएगा और आपको इसे निकलवाना भी नहीं पड़ेगा ने technology के साथ-साथ इसमें आपको एक advanced weight tracking machine और एक health tracking device भी मिलेगी और 6 months तक dietitian आपको follow करेंगे क्योंकि आपका सारा data यह अपने आप ही online हमारे पास transfer करता रहेगा इसका downside यह है कि यह नई technology होने के वरे से इसकी cost दूसरे balloons के मुकाबले कुछ ज़ादा है और इसका duration पांच महिने तक का ही है लेकिन फिर भी अगर आप चाहें तो इसे दुबारा डलवा सकते हैं अगर आपको लगता है कि आपको further और weight loss के रूरत है अगर आप इन सभी balloons यानि इंट्रगेस्टिक balloon और swallow pill को bariatric surgery से compare करें तो bariatric surgery एक permanent modification है बोड़ी के अंदर यानि हम जो भी आपका stomach छोटा करेंगे या intestine को bypass करेंगे वो for the rest of the life आपके साथ रहेगा इसी आप positively और negatively दोनों तरीके से देख सकते हैं positive effect यह है कि जो भी आपके अंदर change हुआ वो पचिवी life आपके साथ रहेगा और आपको weight maintain करने में असानी होगी लेकिन negatively जो भी इसका negative side effect होगा यानि जो आपको vitamin supplement लेने पड़ेंगे उस supplements भी है आपको for the rest of life लेने पड़ेंगे तो कुछ patients इसे positively देखते हैं कुछ patients इसे negatively देखते हैं हम आपका point of view change नहीं कर पाएंगे बहुत सारे patients की thought profile लगबख fix होती है very quickly they decide कि उन्हें operation करवाना है या नहीं करवाना तो अभी ये दोनों तरफ ही एक-एक option है अगर आपको लगता है कि आप permanently अपने digestion system को chain करना चाहते हैं और आपको operation से डर नहीं लगता तो आप bariatric surgery की तरफ जा सकते हैं उसमें भी कोई बहुत बड़ा risk involved नहीं है these are very safe these days और hospital stay hardly 2 दिन का रहता है recovery बहुत fast होती है और अगर आपको लगता है कि आप अपनी body पर कोई भी cut नहीं लगवाना चाहते permanently body में कोई change नहीं चाहते आपकी will power अच्छी है आप body को balloon के तरज जरिये ठीक कर पाएंगे तो definitely you can go for balloons intra gastric balloons है जो endoscopy के लिए डाले जाते हैं या swallow pill है जो बिना किसी endoscope के भी आप swallow कर सकते हैं these are also good options weight कम करना जरूरी है कुछ बिना करें और उसी weight को carry करते रहें वो सबसे ज़्यादा घहतक होगा आपकी health के लिए आपके life के लिए आपके आसपास लोगों के लिए body में weight ज़्यादा होने से हर second damage हो रहा है आपके हर organ को ज़्यादा weight की वज़े से damage हो रहा है आपका heart, liver, kidney जितने weight के लिए बने हैं उससे बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं तो इसलिए इसमें ज़्यादा time ना waste करते हुए आपको quickly act करना चाहिए और जो भी option आपको better suit करती है उसे adopt करना चाहिए I hope ये video देखकर आपको balloons के बारे में और उसका comparison as compared to bariatric surgery इसके बारे में कुछ idea मिला होगा और अपना decision पहले से अच्छी तरह से ले पाएंगे Thank you